Guys, cbse class 12th marking scheme को लेकर के एक बहुत ही बड़ा अपडेट आ गया है। मैंने आपको कल सुबह सबसे पहले यूट्यूब पे अपडेट दिया था, सबसे बड़ा ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन दिया था, दो अपडेट्स दिए थे इनफैक्ट। पहला ये था कि जो 13 मेंबर्स एक्सपर्ट कमेटी जो है उसमें से जो मेजॉरिटी जो एक्सपर्ट्स हैं, जो ज़्यादातर जो मेंबर्स हैं वो इस फेवर में थे कि क्लास 10, 11, 12 तीनों क्लासेस के मार्क्स को इंक्लूड किया जाए क्लास 12 का रिजल्ट बनाने में। और दूसरा कि ये जो कमेटी है इन्होंने जो फोर्टीन को इनको अपना रिपोर्ट सबमिट करना था, इन्होंने कुछ एक्सटेंशन मांगा था कि भाई और थोड़ा सा टाइम दिया जाए। और गाइज अब मैं आपको एक लेटेस्ट अपडेट देने वाला हूं कि क्या कुछ हो रहा है और कब निकलेगा फाइनल अपडेट। पहला बात ये कि कल देर रात ये क्लैरिफाई हो गया कि जो मांगा गया था इस कमेटी के द्वारा टाइम वो सबमिट हो चुका है, मतलब वो उनको एक्सटेंशन मिल चुका है। एटीन्थ एटीन्थ तारीख को, एटीन्थ जून को ये कमेटी अपना रिपोर्ट सबमिट करेगी। अब एक बड़ा सवाल है कि क्या ये अगर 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 ये कमेटी एटीन्थ को अपना सबमिट करेगी तो कल यानी कि सेवनटीन्थ जून को जो है वो हियरिंग है सुप्रीम कोर्ट में, जहां पे cbse को अपना जो मार्किंग स्कीम है वो वहां पे शो करना है। तो ये कैसे होगा? इसका मतलब क्या कुछ आज कुछ ग्लिम्स दे दिया जाएगा या एक ही बार जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, cbse है, वो एक ही बार कल रिपोर्ट सबमिट करेंगे? यहां पे ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है गाइज। लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूं कि इस बीच में दो अपडेट्स निकल करके आ गए हैं और cbse ने अपने जितने भी तमाम एफिलिएटेड स्कूल्स हैं उनसे और एक लास्ट बार एक सुझाव मांगा था कि भाई आप लोग एक बार और सोच करके जवाब दीजिए। तो दो टुकड़ों में बढ़ गई प्रिंसिपल्स की ये टीम। पहला टीम का कहना है कि क्लास 10, 11, 12 के मार्क्स को बिल्कुल सही है, वो मेजोरिटी के साथ जा रहे हैं, और उनका कहना है 30, 30, 40 के हिसाब से मार्क्स दिया जाए, यानी कि क्लास 10 में थर्टी परसेंट मार्क्स ले लिया जाए उसका, क्लास 11 से थर्टी परसेंट और क्लास 12 से फोर्टी परसेंट मार्क्स लेकर के पूरा जो है वो रिजल्ट को तैयार किया जाए। और मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि कुछ जो परसेंटेज है वो प्रैक्टिकल और प्री बोर्ड के लिए रखा जाएगा। अब यहां पे सेकंड ग्रुप ऑफ प्रिंसिपल्स, उनका क्या कहना है मैं आपको बता दूं। उनका कहना है थर्टी रेशियो सेवेंटी के परसेंटेज पे रिजल्ट निकाला जाए, यानी कि क्लास 10 से ले लिया जाए थर्टी परसेंट और क्लास 12 से ले लिया जाए सेवेंटी परसेंट। तो गाइज ये अब देखना है कि मेजॉरिटी किसके साथ में जाता है। वैसे मेजॉरिटी मैं आपको बता चुका हूं, मेजॉरिटी क्लास 10, 11, 12 को लेने के फेवर में है। तो बहुत जल्द आज शायद अपडेट लाए, हो सकता है अपडेट ना भी आए, अभी कुछ भी कहना कंफर्म नहीं है। लेकिन एक चीज कंफर्म है कि रिपोर्ट जो है वो कमिट, कमेटी जो है वो सबमिट कर रही है ऑन एटीन्थ जून, याद रखिएगा। और प्लीज किसी भी और गलत इंफॉर्मेशन में नहीं पड़िएगा, क्योंकि हम पूरी तरह से ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन आपके पास में लेकर आ रहे हैं। तो गाइस बने रहिए हमारे साथ में, हम आपको लगातार आपके फर्दर हायर एजुकेशन के लिए आपको गाइड कर रहे हैं, आपके नीट के लिए, आपके जेई प्रिपरेशन के लिए, आपके अदर प्रिपरेशन के लिए हम आपको सारे तौर पे गाइड कर रहे हैं। सो प्लीज़ बने रहो। अगर आप पहली बार हमारे साथ में आए हैं, जुड़ना चाहते हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कीजिए ताकि इधर हम एक वीडियो अपलोड करें और उधर आप तक पहुंचे। तो बने रहिए मेरे साथ में। This is all from my side. जय हिंद, जय भारत।